चलिए welcome to DM classes. हम लोग आज UPSI का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर था, यानी कि मैथ का, जिसे आज हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। जब प्रीवियस यानी 2017 में जब वैकेंसी आई थी UPSI का, उस एग्ज़ाम में जो मैथ का पूछा गया था क्वेश्चन, उसे हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं मैथ का क्वेश्चन जो UPSI में प्रीवियस ईयर में आए थे। तो पहला क्वेश्चन था y equal to three plus two root two था, ठीक है। हम लोग को फाइंड करना था रूट टू इंटू वाई पर पावर टू माइनस वाई पर पावर, यही हम लोग को क्या करना था, सोल्व करना था। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन था, ऐसा नहीं है कि बहुत भारी क्वेश्चन था। जो भी कोई व्यक्ति, जो भी कोई स्टूडेंट इसे जब अलजेब्रा पढ़ा होगा, थोड़ा बहुत मेहनत किया होगा तो बना लिया होगा, है ना। हम लोग आज इसे सोल्व करते हैं और जो बेसिक है इसमें उस उस बेसिक को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जब अलजेब्रा मैं शुरू करूँगा तो उसमें मैं डिटेल से बताऊँगा। तो चलिए हम लोग इसे सोल्व करते हैं ना। वाई इक्वल टू इतना दिया है, ये सोल्व करना है। इसको इस तरह से भी हम लोग लिख सकते हैं, रूट टू इंटू वाई पर पावर माइनस, इसको इस तरह से भी वाई पर पावर माइनस टू को हम लोग लिख सकते हैं, क्योंकि जब एक्सपोनेंट पढ़े होंगे तो इस तरह से ए पर पावर माइनस एन इसको इधर लाकर हम लोग इस तरह से पॉजिटिव में लिख सकते हैं, है ना। यानी जब भी किसी पावर पर माइनस रहे तो नीचे लाकर हम उसे प्लस में लिख सकते हैं, है ना। उसी तरह यदि ये नीचे प्लस में है तो ऊपर ले जाएंगे तो माइनस में है, मतलब ये और इसमें कोई अंतर नहीं है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने पर इस फॉर्म को हमको इस फॉर्म में लाना होगा पहले। तो देखिए लाते हैं हम लोग, है ना। इसे वन बाई वाई पहले निकाल लेंगे। तो वन बाई वाई जब भी हम लोग निकालते हैं तो आप लोग भी पढ़े होंगे, सिर्फ साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस में है तो सिर्फ माइनस में आ जाएगा। अब हमें ये लाना है तो ये कब आएगा, तो उसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं ये दोनों y और वन बाई वाई को ऐड करेंगे, यानी y plus one by y को ऐड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा सिक्स, क्योंकि थ्री और थ्री को ऐड कीजिएगा तो कितना आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। और एक बार घटा देते हैं ना, यानी y माइनस वन बटा वाई को घटाइएगा तो आ जाएगा कितना फोर रूट टू, ठीक है। यानी ये दोनों को घटा कर देखिएगा तो सोल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा। अब ये दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो जैसे ही आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा। तो इधर भी हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर रूट टू आ जाएगा, आ जाएगा ना, छः छः चौबीस रूट टू। जब हमें इसका मिल गया, हमें सिर्फ रूट टू से क्या करना होगा, मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए यहाँ कर रहे हैं रूट टू इंटू इसका वैल्यू आ गया कितना चौबीस रूट टू, तो कितना आ जाएगा? Forty eight root two into root two two और twenty four into two forty eight आ गया, है ना। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर फोर्टी एट आ गया। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आया था एग्जाम में, उसे सोल्व करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, करा ना कि तीन घंटी है, ठीक है, जो क्रमशः तीस, पैंतालीस और साठ सेकंड के अंतराल पर बजती है, है ना। यदि वो वे सभी दोपहर एक बजे, यानी दोपहर में एक बजे एक साथ बजी है, तो वे किस समय एक साथ बजेगी, है ना। क्वेश्चन बहुत आसान है। कह रहा है क्वेश्चन कि एक जो तीन घंटी है और तीनों जो है ना तीस, पैंतालीस और साठ सेकंड के अंतराल पर बजती है, यदि सभी है जो एक बजे एक साथ बजी है, तो कह रहा है ना कि वो किस समय एक साथ फिर से बजेगी। तो क्या करना है, सभी का तीस है, पैंतालीस है और साठ है, है ना, का एलसीएम निकाल दीजिएगा। तो एलसीएम निकालेंगे कितना आ जाएगा, हाँ, डेढ़ सौ नहीं, एक सौ अस्सी, तीस छक्का सौ पैंतालीस पचे अच्छा यहाँ यानी एक सौ अस्सी सेकंड आ जाएगा, है ना, एक सौ अस्सी सेकंड आ जाएगा। एलसीएम एक सौ अस्सी निकाल देना है एलसीएम, चूँकि यहाँ पर सेकंड में दिया है इसलिए जो आंसर है एलसीएम आएगा वह किसमें आएगा, सेकंड में आएगा। एक सौ अस्सी सेकंड का मतलब कितना मिनट हो जाएगा, तीन मिनट हो जाएगा, है ना। यानी पता ही होगा कि एक सेकंड में होता है एक घंटा में साठ मिनट और एक मिनट में साठ सेकंड, तो साठ से हम डिवाइड करेंगे तो मिनट में आ जाएगा, तो तीन मिनट आ जाएगा। एक साथ कितना बजे बजा था, एक बजे बजा था ना, तो उसमें तीन मिनट हम लोग और जोड़ देंगे, तो इसका मतलब है कि एक बज के तीन मिनट में वह क्या होगा, बज जाएगा, है ना। एक बज के तीन मिनट में वह क्या होगा, बजेगा, एक बज के तीन मिनट पीएम में बज जाएगा, है ना। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन था, है ना, कि जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए कि कितने सेकंड के अंतराल पर बजे तो एलसीएम निकाल लेंगे और जित जो एक साथ बजा था उसमें क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, जो आएगा वह मेरा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखते हैं क्या क्वेश्चन है नेक्स्ट। कराना कि नाव की धारा के अनुकूल, एक नाव है तो वह जो नाव है धारा के अनुकूल गति क्या है, वह पूछ रहा है कि गति क्या है। जब स्थिर जल में नाव की गति, स्थिर जो जल है यानी रुका हुआ जल है, उसमें नाव की गति कितना दिया है, दस मीटर पर सेकेंड, और नदी की गति जो है ना, नाव की गति का कितना प्रतिशत है, बीस प्रतिशत, है ना। तो यानी नाव की गति तो दिया है दस मीटर, है ना, कितना दिया है, दस मीटर पर सेकेंड। यदि हम नाव की गति को भी मान लेते हैं तो वह दे दिया है दस मीटर पर सेकेंड, और यू मान लेते हैं हम किसका, नाव की गति, अथी धारा की गति, नदी की गति, सॉरी नदी की गति नाव की गति का बीस परसेंट। तो नदी की गति बीस मान लेते हैं, तो नदी की जो गति है ना वह नाव की गति, नाव की गति है दस, नाव की गति का कितना प्रतिशत, बीस प्रतिशत, बीस बटा सौ, तो बीस पच्चीस सौ और पाँच दूनी दस, यानी दो मीटर पर सेकंड निकल गया ना। ये जो दिया है नाव की गति दस दे दिया था, और जो बोला था कि जो नदी की गति है वह नाव की गति का बीस प्रतिशत है, तो हमने नाव की गति का बीस प्रतिशत निकाल दिया, तो वह कितना की गति है, दो मीटर पर सेकंड, यानी जो नदी का बहाव है दो मीटर पर सेकंड से है, और जो नाव है वह चल रहा है दस के स्पीड से। तो हमसे पूछा है कि नाव की धारा के अनुकूल, तो अनुकूल का मतलब एक साथ चल रहा है, तो यानी कि अनुकूल मतलब you plus क्या हो जाएगा, भी, यानी भी प्लस you ना, अनुकूल यही हो जाएगा, यानी कि अप स्ट्रीम, तो टेन प्लस टू हो जाएगा, यानी कितना आ जाएगा, बारह मीटर पर सेकंड। यदि हमसे पूछता कि विपरीत में, यानी अप स्ट्रीम पूछता, तो हम लोग क्या करते हैं, भी माइनस you, यानी दस माइनस दो, यानी आठ के स्पीड से चलता। लेकिन हमें क्वेश्चन में पूछा था सिर्फ ये, यानी कि डाउन स्ट्रीम पूछा था, यानी अनुकूल पूछा था, यानी डी एस लिख देते हैं, आई अप स्ट्रीम, है ना, शॉर्ट में ये डाउन स्ट्रीम मतलब अनुकूल में, ये अप स्ट्रीम मतलब प्रतिकूल में। तो ये हमसे पूछा था, तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था कि जब भी अनुकूल पूछे तो ऐड करते हैं, प्रतिकूल पूछे तो माइनस करते हैं। दे दिया था नाव की गति और नदी का गति बोल दिया था कि नाव की गति का बीस प्रतिशत है, तो हमने बीस प्रतिशत निकाल दिया, दोनों को ऐड कर दिया, वह क्या हो गया, निकल गया आंसर। तो इस क्वेश्चन तो बहुत आसान था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। आया था सिंपल इंटरेस्ट से, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जो व्यक्ति बनाया होगा, थोड़ा बहुत भी मेहनत किया होगा जो स्टूडेंट, वो आसानी से इस क्वेश्चन को सोल्व कर लेगा। हम लोग भी अब एसआई और सीआई शुरू करेंगे ही बहुत जल्द। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक निश्चित राशि पर, जैसे कोई कह रहा है कि एक निश्चित अमाउंट फिक्स है, उस पर कह रहा है दो वर्षों में साधारण ब्याज कितना हो गया, बारह सौ साठ रुपया, है ना, दो ही वर्ष में इतना हो गया। अब पाँच वर्ष में कह रहा है तेरह सौ पचास रुपया हो गया, है ना। तो कह रहा है ब्याज की जो अनुमानित दर है कितना प्रतिशत की रेट से, यानी कितना दर से उसे ब्याज मिला था, वह पूछ रहा है कि कितना था। तो चलिए हम लोग निकालते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये। दो वर्षों में तो बारह सौ साठ रुपया हो गया, पाँच वर्षों में इतना, तो तीन वर्ष यानी दोनों को घटा देंगे, तीन वर्षों का ब्याज, यानी सिंपल इंटरेस्ट, साधारण ब्याज। दो वर्षों का, यानी कि दो वर्षों का तो इतना दिया था बारह सौ साठ और पाँच वर्षों में इतना तो दोनों को घटा देंगे वर्ष। ये पाँच वर्ष और दो वर्ष घटाएँगे तो तीन वर्ष आएगा तो तीन वर्ष के घटाएँगे तो कितना रुपया आ जाएगा? नब्बे रुपया आ जाएगा ना। तेरह सौ पचास में से बारह सौ साठ घटा देंगे तो तीन वर्षों का हम लोग का चक्र साधारण ब्याज निकल जाएगा, यानी ब्याज। तो आप एक वर्ष के निकाल लीजिए, एक वर्ष का कितना हो जाएगा? नब्बे बटा तीन, यानी कि तीस रुपया हो जाएगा ना, तीस रुपया हो जाएगा। अब आप क्या कीजिएगा कि आप या तो दो वर्ष का ब्याज निकाल लीजिए या आप पाँच वर्ष का ब्याज निकाल लीजिएगा, आंसर दोनों से सेम ही आएगा, है ना। यदि हम दो वर्ष का ब्याज नहीं, एक वर्ष का ब्याज निकला तीस रुपया तो दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा? साठ रुपया। यदि हम पाँच वर्ष का निकालते तो तीन पचे डेढ़ सौ, यानी डेढ़ सौ रुपया आता। तो हम कोशिश करेंगे जो आसान वाला है उसी को ले लेंगे, यानी दो वर्षों का ही निकाल लेते हैं। दो वर्षों का कितना हो जाएगा? तीस इंटू दो, यानी कि साठ रुपया, है ना। दो वर्षों का ब्याज कितना आ गया? साठ। तो जब दो वर्षों का हमारा साधारण ब्याज कितना था? बारह सौ साठ ना, तो आप प्रिंसिपल निकाल जाएगा पी, यानी यदि हम बारह सौ साठ में से साठ घटा दें तो क्या आ जाएगा? बारह सौ रुपया आ जाएगा ना। ये बारह सौ रुपया हमारा प्रिंसिपल। अब देखिए, यदि आप पाँच वर्षों का निकालते तो डेढ़ सौ रुपया आता, तो उस कंडीशन में क्या करते हैं कि पाँच वर्षों का तो ब्याज इतना था, तो उस समय लिखते हम तेरह सौ पचास, अब माइनस डेढ़ सौ आता तो भी घटाते, तो जो आता प्रिंसिपल वह लिखते हैं। अब ये हम लोग को फार्मूला पता ही है कि एस आई बराबर P into R into T बटा क्या होता है? सौ, है ना। ध्यान दीजिएगा, एस आई यदि आप साठ लिखते हैं, ठीक है, तो कितने समय के लिए है? दो समय। तो यदि हम साठ लिखेंगे तो हम लोग समय देंगे दो वर्ष। यदि हम लोग साधारण ब्याज तीस लिखेंगे तो समय हम लोग एक वर्ष देंगे। यदि हम लोग साधारण ब्याज नब्बे दें तो समय तीन वर्ष लिखेंगे, है ना। तो ये चीज़ ध्यान देखिएगा। तो यदि हम देखते हैं आसान वाला ले लेते हैं, तीसरे वाला या जो भी है आप ले सकते हैं। तो इसमें हम लोग ले लिए साधारण ब्याज यदि तीस रुपया, कहाँ गया तीस रुपया, तो पी, पी कितना आया बारह सौ, आई इंटू are तो निकालना है, टी ओ वन हो जाएगा ना, बटा सौ काट दिए, और ये कितना से कट जाएगा, आर बराबर P into R into T आ जाएगा ना। तो इसको आप काटिएगा, देखिए आर यहाँ हम काट देते हैं, आर बराबर कितना हो जाएगा तीस बटा बारह, यानी छः पचे तीस है, छः दूनी बारह, यानी पाँच बटा दो, यानी लगभग कितना आ जाएगा अढ़ाई प्रतिशत। इतना ही क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा हम लोग का।
यानी इस क्वेश्चन कोई बहुत भारी चीज़ नहीं था, यानी दो वर्षों का दिया था और पाँच वर्ष, तो हम दोनों को समय को घटा दिए और जो रुपया दिया था ब्याज वो घटा दिए, तो हम लोग को तीन वर्ष का ब्याज निकल गया। तो हम क्या किए, एक वर्ष का निकाल लिए। जब एक वर्ष का ब्याज पता लग गया तो हम दो वर्ष का भी निकाल सकते हैं, पाँच वर्ष का भी निकाल लिए। फिर हम पी निकाल लिए, पी निकाल लिए, फार्मूला पर सेट कर दिए। खाली इसमें ये ध्यान रखना है कि जब हम लोग एस आई किसी तीनों में से कोई भी लेंगे तो उसी हिसाब से समय भी लेना है। यदि हम लोग एस आई यदि यहाँ पर साठ लेते हैं तो समय हम लोग दो लिखते हैं। एस आई यदि हम लोग तीस लेते तो समय एक जो मैंने लिया है, यदि एस आई नब्बे लेता तो हम लोग समय तीन लिखते हैं ना। तो इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, तो ये तो सिंपल क्वेश्चन था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन का रहा ना है कि यदि किसी संख्या का पचास प्रतिशत किसी अन्य संख्या के बराबर है, है ना, तो हमको संख्या पता नहीं है, हम उस संख्या को एक्स मान लेते हैं, ठीक है। तो ये संख्या हमने एक्स माना, तो यदि किसी संख्या का वो संख्या नहीं पता था, एक्स मान लिए, संख्या का पचास प्रतिशत है तो पचास प्रतिशत हमने पचास बटा सौ कर दिए, किसी अन्य संख्या के बराबर है, किसी अन्य संख्या भी पता नहीं है, बाई मान लिए हम लोग, करा ना किसी संख्या का एक्स है उसका पचास प्रतिशत अन्य संख्या के बराबर है, तो कह रहा है उनका अनुपात, मतलब हम लोग को निकालना है एक्स is to Y, यही ना, ये निकालना है, तो निकाल लेते हैं, इसको काट दीजिए, दो बार में निकल जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा एक्स बटा टू बराबर क्या वाई आ जाएगा, तो एक्स नीचे वाई ले आएंगे तो क्या आ जाएगा उधर वन बटा टू, है ना, मतलब वन रेशियो क्या आ जाएगा टू, यही क्या हो गया आंसर हम लोग को। अच्छा निकालने किसका बोला था कि यदि किसी संख्या का पचास प्रतिशत है ना, तो, तो किसका, तो उनका अनुपात, तो उनका अनुपात यदि किसी संख्या का पचास प्रतिशत तो टू बाई हो जाता ना, हाँ ठीक है, एक्स बटा टू, तो एक्स नीचे, ये हम लोग मिस्टेक गलत लिख दिए यहाँ पर ना, यहाँ देखिए, यहाँ पर देखिए एक्स, ये एक्स है, अब बटा टू हो गया बराबर बाई, है ना, इसके नीचे वन दे देते हैं तो क्या हो जाएगा एक्स बराबर टू बाई ना, तो एक्स नीचे आ जाएगा बाई बराबर टू बटा कितना वन, यानी कि टू is to क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, है ना। यही था, सिंपल क्वेश्चन था, है ना। थोड़ा एग्जाम में ध्यान देखना है कि option one is to two भी रहेगा, टू is to one भी रहता है, तो इन्हें का जल्दबाजी में वन is to to ही मार दें तो गलती हो जाएगा, है ना। तो इस क्वेश्चन का आसान था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ट्रेन संबंधी आया है, देखने में तो लंबा चौड़ा एक बोर्ड है, लेकिन आंसर इसका एक लाइन में आ जाएगा, है ना। तो लंबा क्वेश्चन देख के हड़बड़ाना नहीं है, उसका आंसर सीधा एक लाइन में आएगा। देखिए <clears throat> इसे मैं सोल्व करता हूँ। करा दो ट्रेन है, समान दिशाओं में जा रहा है, मतलब इस दिशा में कोई ट्रेन जा रहा है तो दूसरा ट्रेन भी इसी दिशा में जा रहा है ना। कोई मान लिया इस दिशा में जा रहा है ट्रेन, पहली ट्रेन, तो दूसरी ट्रेन भी सेम दिशा में यानी सेम डायरेक्शन में जा रहा है। पहले सेम दो ट्रेन है, एक जो चल रहा है पच्चीस किलोमीटर पर आवर, यानी पहली जो ट्रेन है वह पच्चीस के स्पीड से चल रहा है और तीस के स्पीड की रफ्तार से चल रही है। एक ट्रेन पच्चीस के रफ्तार से चल रहा है, दूसरा तीस के स्पीड से चल रहा है ना। यदि पहली ट्रेन यानी जो पच्चीस किलोमीटर वाली ट्रेन है दूसरी ट्रेन को से यानी तीस किलोमीटर वाली ट्रेन से एक घंटे पहले छूटती है, है ना। मतलब ये जो देखिए इसको बना दे देंगे बहुत, यहाँ से मान लिया चल रहा है ट्रेन, यहाँ तक जाना है, ठीक है, यहाँ से आपको हम दिखा देते हैं, ठीक है। ये जो ट्रेन है पहली ट्रेन, ये मान लेते हैं पहली ट्रेन, वह पच्चीस के स्पीड से चल रहा है, और जो दूसरी ट्रेन है वह तीस किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से चल रहा है। जो पहली ट्रेन है ना वह एक घंटा पहले ही चल जाती है। यदि सोचिए कि दिल्ली से पटना की ओर जा रही है ट्रेन, तो जो पहली ट्रेन पच्चीस के स्पीड से जा रही है और दूसरी ट्रेन जो तीस के स्पीड से जा रही है, पहली ट्रेन एक घंटा पहले ही चल खुल गई है। तो सोचिए <clears throat> एक घंटा पहले ही चल गई है, छूट गई है, तो धीमी गति वाली ट्रेन के साथ तेज गति वाली ट्रेन को पकड़ने में कितना समय लगेगा। यानी कि पूछ रहा है कि जो तीस के स्पीड से जो ट्रेन चल रहा है वह कितना चलेगा। तो सीधी सी बात है कि यहाँ सोचिए कि पच्चीस के स्पीड से एक ट्रेन चल रही है, तो सोचिए एक घंटा में, एक घंटा में वह कितना गया होगा, पच्चीस किलोमीटर ही गया होगा, है ना। यानी इसका हम लोग जब निकालेंगे तो जैसे ही पढ़ा होंगे कि दूरी बराबर क्या होता है, चाल इंटू समय। तो दूर चाल, चाल कितना था पहली ट्रेन का पच्चीस, और एक घंटा में कितना आगे गया होगा, यानी पच्चीस किलोमीटर। यानी यदि तीस वाला यहाँ है तो इससे इतना दूर ये पच्चीस किलोमीटर है, तो इतना दूर आगे ट्रेन पहुँचा हुआ है जो धीमी गति वाली है। तो सीधी सी बात है कि हमसे क्या पूछा है कि जो तेज गति वाली ट्रेन है पकड़ने में कितना समय, तो समय बराबर क्या हो जाएगा, दोनों के चालों का अंतर निकाल लेंगे ना, यानी समय बराबर दूरी और बटा चाल। चाल क्या हो जाएगा, दोनों के चालों का अंतर, तो तीस माइनस पच्चीस हो जाएगा ना। ये किलोमीटर में दिया है, ये किलोमीटर पर आवर, किलोमीटर कट जाए, तीस में से पच्चीस जाएगा तो पाँच बचेगा, पचे पच्चीस, यानी पाँच घंटा। यानी कि जो तेज गति वाली ट्रेन है वह धीमी गति वाली ट्रेन को पाँच घंटा में क्या करेगा, पकड़ लेगा। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा भारी नहीं था। जब सेम डायरेक्शन में जाए तो दोनों के चालों का अंतर लेते हैं, और जब एक इधर चल रहा है एक अपोजिट, यानी दोनों का डायरेक्शन यदि अपोजिट है तो दोनों को स्पीड में क्या करेंगे, प्लस कर देते, ठीक है। तो हम लोग छोटे-छोटे वीडियो ही बनाएंगे ताकि देखने में भी और समझने में भी सहूलियत हो। तो इस वीडियो में इतना ही पार्ट वन में, और तुरंत हम नेक्स्ट वीडियो बनाते हैं जिसमें और क्वेश्चन जो यूपीएसआई में विभिन्न क्वेश्चन जो मैथ में पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे, ठीक।